नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TNP NEWS में और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। एक नजर डालते हैं सुबह की बड़ी खबरों पर। मद्रास हाईकोर्ट ने शतरंज ओलंपियाड 2022 के विज्ञापनों में प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति की तस्वीरें नहीं लगाने पर तमिलनाडु सरकार को फटकार लगाई है। साथ ही चीफ जस्टिस एम एन भंडारी और जस्टिस एस अनंती की बेंच ने दोनों की तस्वीरें शामिल नहीं करने को लेकर तमिलनाडु सरकार ने जो कारण बताए थे उन्हें खारिज कर दिया। यही नहीं, हाईकोर्ट ने राज्य की एम के स्टालिन सरकार को फटकार लगाते हुए निर्देश दिया कि वे ये सुनिश्चित करें कि शतरंज ओलंपियाड 2022 से संबंधित सभी विज्ञापनों में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की तस्वीरें दिखाई दे। साथ ही बेंच ने राज्य सरकार को राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की तस्वीरों से छेड़छाड़ करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के भी निर्देश दिए। समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान ने एक बार फिर अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में है। बीते दिनों उन्होंने लुलु मॉल विवाद पर जो बयान दिया वो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ था, जिसके बाद अब एक बार फिर उन्होंने लुलु मॉल पर बयान दिया है। बता दें कि सपा विधायक ने मॉल के मालिक पर आरएसएस को फंड देने का आरोप लगाया है। असम पुलिस ने आतंकी मॉड्यूल का भंडाफोड़ करते हुए 11 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिसमें असम के मोरीगांव जिले में अलकायदा का लिंकमैन भी शामिल है। मुफ्ती मुस्तफा के रूप में पहुंचाने गए आरोपी को मोरीगांव जिले के मोइराबारी गांव से गिरफ्तार किया गया है। वह कथित तौर पर कट्टरपंथी समूहों से फंडेड एक मदरसा चला रहा था। मदरसे से राष्ट्र विरोधी गतिविधियां संचालित की जा रही थी। पुलिस ने इस घटना के बाद मदरसे को सील कर दिया है। राजस्थान के बाड़मेर में भीमड़ा के पास वायुसेना के लड़ाकू विमान मिग 21 क्रैश होने की खबर मिली है। जानकारी के मुताबिक प्लेन का मलबा एक किलोमीटर तक बिखरा है। ये घटना देर रात की है। फाइटर प्लेन मिग 21 क्रैश होने के बाद मलबे में आग लग गई। सूचना मिलते ही मौके पर प्रशासन की टीम फौरन रवाना हो गई। बता दें कि इस हादसे में दोनों पायलट शहीद हो गए हैं। देश के कई हिस्सों में भारी बारिश और बाढ़ से तबाही का आलम है। कई राज्यों में बाढ़ की वजह से जनजीवन अस्त व्यस्त है। पहाड़ से मैदान तक आसमान से आफत बरस रही है। हिमाचल और उत्तराखंड के कई हिस्सों में बारिश मुसीबत बनकर आई है। हिमाचल, पंजाब और हरियाणा में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। जम्मू कश्मीर के कई इलाके जोरदार बारिश के बाद पानी में तैरने लगे हैं, जिससे वहां के लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। देश और विदेश की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए TNP NEWS के साथ और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करें और ताज़ा अपडेट्स के लिए W W W dot T N P news dot in पर जाएं।